हेलो फ्रेंड, मेरा नाम है mrinal ghosh और इस Video में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम आपको दिखाएंगे कैसे हम बहुत ही आसान तरीके से SBI Rewardz Points Se Mobile Recharge कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको पूरा वीडियो देखना पड़ेगा। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले हमको कोई भी एक ब्राउज़र से गूगल पे जाना पड़ेगा। गूगल पे चला जाएंगे तो नीचे हमको सर्च बार दिखेगा, वही सर्च बार में जाके हमको लिखना पड़ेगा SBI Rewardz. तो हम क्या करेंगे, सर्च बार में जाके लिख देंगे SBI Rewardz. SBI Rewardz लिख के सर्च करने से पहला वाला जो लिंक इधर आ जाएगा रिवार्ड्स डॉट एस बी आई, वही लिंक पे क्लिक करना पड़ेगा। वही लिंक पे क्लिक कर देंगे तो SBI Rewardz का ऑफिशियल वेबसाइट ओपन हो जाएगा। तो हम क्या करेंगे, पहला वाला लिंक पे क्लिक कर देंगे। तो देखिए इधर पहला वाला लिंक पे क्लिक कर दिया तो SBI Rewardz का ऑफिशियल वेबसाइट ओपन हो गया। तो हमको क्या करना पड़ेगा, इधर राइट साइड में जाना पड़ेगा। राइट साइड में मेरे को लॉगिन का ऑप्शन दिखेगा, वही लॉगिन ऑप्शन पे क्लिक करना पड़ेगा। लॉगिन ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे तो लॉगिन का पेज ओपन हो जाएगा। तो इधर देखिए लॉगिन का पेज ओपन हो गया। SBI Rewardz में रजिस्ट्रेशन कैसे करते हैं उसके बारे में मेरा एक वीडियो है, उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन पे डाल दिया है। आप चाहे तो वो वीडियो देख के SBI Rewardz में रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। रजिस्ट्रेशन करने के बाद लॉगिन करना पड़ेगा। लॉगिन करने के लिए इधर सबसे पहले यूज़र नेम डालना पड़ेगा। यूज़र नेम डालने के बाद प्रोसीड ऑप्शन पे क्लिक करना पड़ेगा। तो इधर हम यूज़र नेम डाल देंगे। तो देखिए इधर हम यूज़र नेम डाल दिया। यूज़र नेम डालने के बाद प्रोसीड ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे तो नेक्स्ट पेज आ जाएगा। तो हम प्रोसीड कर देंगे। तो देखिए प्रोसीड करने के बाद इधर हमको पासवर्ड डालना पड़ेगा। पासवर्ड डालने के बाद कैप्चा डालना पड़ेगा। ये दोनों डालने के बाद लॉगिन ऑप्शन पे क्लिक करना पड़ेगा। तो हम क्या करेंगे, इधर दोनों ही डाल देंगे। तो देखिए इधर पासवर्ड और कैप्चा दोनों ही डाल दिया। अभी लॉगिन ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे तो लॉगिन हो जाएगा। तो देखिए अभी इधर राइट साइड में मेरे को दिख रहा है लॉगिन हो गया है और नीचे मेरे को रिवार्ड्स पॉइंट भी दिख रहा है। तो अभी रिचार्ज करने के लिए नीचे मेरे को रिचार्ज एंड बिल पेमेंट का ऑप्शन दिखेगा। वही नीचे मिडिल में जो रिचार्ज एंड बिल पेमेंट का ऑप्शन दिख रहा है वही ऑप्शन पे क्लिक करना पड़ेगा। वही ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे तो रिचार्ज एंड बिल पेमेंट का पेज आ जाएगा। तो देखिए इधर मेरे को तीन ऑप्शन दिख रहा है। तो हम मोबाइल रिचार्ज करेंगे, इसलिए पहला वाला जो ऑप्शन दिख रहा है मोबाइल रिचार्ज, वही मोबाइल रिचार्ज ऑप्शन पे क्लिक करना पड़ेगा। मोबाइल रिचार्ज ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे तो मोबाइल रिचार्ज का पेज आ गया। तो इधर सबसे पहले मेरे को मोबाइल नंबर डालना पड़ेगा, उसके नीचे ऑपरेटर सिलेक्ट करना पड़ेगा, उसके नीचे सर्कल सिलेक्ट करना पड़ेगा, उसके नीचे अमाउंट डालना पड़ेगा। ये सारे फिलअप करने के बाद I have read and agreed जो ऑप्शन दिख रहा है, लेफ्ट साइड में जो बॉक्स दिख रहा है वही बॉक्स पे क्लिक करने के बाद कंटिन्यू ऑप्शन पे क्लिक करना पड़ेगा। तो देखिए इधर हम मोबाइल नंबर डाल दिया। अभी ऑपरेटर सिलेक्ट करना पड़ेगा। इधर जो ऑपरेटर का मोबाइल नंबर है वही ऑपरेटर सिलेक्ट करना पड़ेगा। ऑपरेटर सिलेक्ट करने के बाद सर्कल सिलेक्ट करना पड़ेगा, कौन सा सर्कल का मोबाइल नंबर है। तो इधर से हम सर्कल सिलेक्ट कर लेंगे। सर्कल सिलेक्ट करने के बाद नीचे हमको अमाउंट डालना पड़ेगा, या फिर राइट साइड में व्यू प्लान ऑप्शन दिख रहा है, व्यू प्लान ऑप्शन पे जाके हम प्लान भी देख सकते हैं।
तो हम व्यू प्लान ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। व्यू प्लान ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे तो सारे प्लान हमको दिखेगा। तो इधर से हम अपना हिसाब से प्लान सिलेक्ट कर सकते या फिर हम अमाउंट पे जाके अमाउंट भी डाल सकते, तो हम कोई भी एक कर सकते। तो देखिए इधर हम अमाउंट डाल देंगे अपना हिसाब से, क्योंकि हमको अमाउंट पता है। तो इधर हम अमाउंट डाल दिया। अमाउंट डालने के बाद नीचे मेरे को जो बॉक्स दिख रहा है, I have read and agreed to the term and condition का जो बॉक्स दिख रहा है, वही लेफ्ट साइड में बॉक्स पे क्लिक कर देंगे। बॉक्स पे क्लिक करने के बाद कंटिन्यू ऑप्शन पे क्लिक करना पड़ेगा। तो हम कंटिन्यू कर देंगे। कंटिन्यू कर देंगे तो इधर हमको सामरी दिखेगा, पूरा सामरी हमको दिखेगा। तो इधर से हम सामरी देख लेंगे। देख लेने के बाद प्रोसीड ऑप्शन पे क्लिक करना पड़ेगा। तो हम प्रोसीड कर देंगे। प्रोसीड कर देंगे तो नेक्स्ट पेज आ जाएगा। तो देखिए इधर हमको सबसे पहले ऑर्डर रिव्यू दिखेगा, उसके नीचे पेमेंट डिटेल्स दिख रहा है। तो देखिए मेरा जो पॉइंट है उससे मेरे को पेमेंट कंप्लीट नहीं हो रहा है, तो इसके लिए मेरे को बैलेंस कुछ अमाउंट पेड करना पड़ेगा। तो बैलेंस अमाउंट पेड करने के लिए हमको डेबिट कार्ड से ही पेमेंट करना पड़ेगा। तो इधर हमको कार्ड का पूरा डिटेल्स डालना पड़ेगा। तो इधर सबसे पहले कार्ड नंबर डालना पड़ेगा, उसके बाद नेम ऑन कार्ड डालना पड़ेगा, उसके नीचे expiry month expiry year select करना पड़ेगा, उसके बाद सीवीवी डालना पड़ेगा। ये सारे फिलअप करने के बाद जो मेक पेमेंट ऑप्शन दिखेगा वही मेक पेमेंट ऑप्शन पे क्लिक करना पड़ेगा। तो देखिए इधर हम पूरा फिलअप कर दिया। पूरा फिलअप करने के बाद मेक पेमेंट ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे तो रजिस्टर मोबाइल पे एक ओटीपी आ जाएगा। तो रजिस्टर मोबाइल से ओटीपी लेके नीचे मेरे को एंटर ओटीपी का ऑप्शन दिखेगा, उधर ओटीपी डालना पड़ेगा। ओटीपी डालने के बाद कंफर्म ऑप्शन पे क्लिक करना पड़ेगा। तो हम क्या करेंगे, रजिस्टर मोबाइल से ओटीपी लेके इधर डाल देंगे। तो देखिए इधर हम ओटीपी डाल दिया। ओटीपी डालने के बाद कंफर्म कर देंगे तो नेक्स्ट पेज आ जाएगा, बैंक पेमेंट का पेज। इधर फिर से एक ओटीपी आ जाएगा रजिस्टर मोबाइल पे, बैंक के साथ जो मोबाइल नंबर रजिस्टर है उधर ओटीपी आ जाएगा। उधर से ओटीपी लेके इधर डालना पड़ेगा। ओटीपी डालने के बाद मेक पेमेंट ऑप्शन पे क्लिक करना पड़ेगा। मेक पेमेंट कर देंगे तो पेमेंट हो जाएगा। पेमेंट हो जाने के बाद मेरे को ऐसा एक पेज दिखेगा जिधर मेरे को दिखेगा ऑर्डर सक्सेसफुल, रेफरेंस नंबर भी दिखेगा। नीचे मेरे को व्यू रिसिप्ट का ऑप्शन दिखेगा। व्यू रिसिप्ट ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे तो मेरे को रिसिप्ट दिखेगा। तो इधर देखिए रिसिप्ट दिख रहा है, ऊपर में प्रिंट रिसिप्ट का ऑप्शन दिखेगा, उधर प्रिंट रिसिप्ट ऑप्शन पे क्लिक करके हम रिसिप्ट प्रिंट भी कर सकते हैं। तो ऐसे ही हम बहुत ही आसान तरीका से SBI Rewardz Points Se Mobile Recharge कर सकते हैं। I hope मेरा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर करना और बहुत सारे शेयर करना और मेरे को कमेंट करके बताना कि कैसा लगा। और मेरे चैनल में नए हो तो सब्सक्राइब भी ज़रूर करना। आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे कोई नया वीडियो के साथ। जय हिंद।